देश भर में कोरोना ठीका करन अभ्यान रफतार से चल रहा है ठीके के लिए लोग प्रोच साहित हों इसके लिए जगा जगा अलग अलग तरीके से वैक्सीन ड्राइव चलाई जा रही है इसी कड़ी में कोटा जिले में बुद्वार को 103 साइट्स पर कोरोना से बचाने के लिए वैक्सीन लगाई गई इस दोरान एक सप्तहा के बाद 18-44 आयू के लाभार्थियों को भी इसका लाभ मिला तो वही पर 45 प्लस उम्र के लोगों को भी वैक्सीन लगाई गई कोटा शहर में विज्ञान नगर, दादाबाडी, भीम गंज, मंडी सहित एक दरजन से ज्यादा जगाऊं पर तो वही पर ग्रामिन एक शेत्रों में आधा दरजन से ज्यादा जगाऊं पर 18-44 आयू के लाभार्थियों को वैक्सीन लगाई गई एक सब्तहा के बाद यूवावर्ग के लोगों को वैक्सीन लगने से यूवावर्ग में भी काफी उत्साहा दिखा कई सामुदाइक स्वास्ते केंद्रों पर भीड भी देखने को मिली जिसको काबू करने के लिए पुलिस बल को तैनात किया गया जी हैं जी हैं और बहुत बड़ी खुष्कपरी की बात है बदाये पहले सब को कि 18 साल से उपर के लिए वैक्सीन मिल गई है हमारे यहाँ पर दोनों की लग रही है क्जो पेटालीस साल से उपर वालों की तो पहले भी लग रही थी पर उसमें बहुत कमा रहे थे हमने गेम भी किये कही जगे दूर डिस्टेंस साइट पर जाके लेकिन इतने नहीं उपा रहे थे क्योंकि उपके काफी लग चुकी थी तीन महीने से लग रही थी लेकिन आज जब 18 से उपर आया है और इसमें ऑफ-लाइन और ओन-लाइन दोनों बड़ा उसाव होत है सब में और शायद उसकारण भी हुआ है कि अभी जो दूसरी लेहर का तान्डव देखा है सबने और जो बचाव देखा funciona महामारी से बचने के लिए कोरोणा टीका हि सबसे अचूक और कारगर उपाए है कोरोणा टीका लेने वालों को भी बचाता है और ये संक्रमण फैलने के खत्रे को भी कम करता है इसलिए जरूरी है कि जल्दी से जल्दी लोगों का टीका करन हो इसलिए कोरोना वारस की तेजी से फैल रही दूसरी लहर को नियंतरत करने के लिए सरकार ने देश भर में टीका करन की रफतार को तेज कर द झाल झाल